हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब अपने अपने घरों में बिल्कुल ठीक होंगे। आप सबकी दुआओं की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। तो चलिए आज की बहुत ही टेस्टी सी चिकन की रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हमने ये कुछ इंग्रेडिएंट्स ले लिए हैं, तो देख लेते हैं। तीन मैंने मीडियम साइज़ के प्याज कटिंग कर लिए हैं, तीन ही मैंने टमाटर लिए हैं, चार से पाँच मैंने हरी मिर्च ली है, काली मिर्च, लौंग, इलायची, ज़ीरा, हल्दी और नमक अपने स्वाद के अनुसार और धनिया पाउडर और साबुत वाला धनिया। अभी इन सब चीज़ों को अच्छे से हम इसमें मिक्स कर देंगे। और हाँ, मैंने अदरक लहसुन कूट कर लिया है। चलिए सारी चीज़ें हमने ऑयल में एक कुकर में सेट कर दी हैं, इसे मिक्स कर लेंगे। और अभी जो हमने मसाला निकाल कर रखा था, देखिए वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। सबसे पहले हम अदरक और लहसुन को कूट कर इसमें ऐड करेंगे। ये देखिए ज़ीरा, काली मिर्च, धनिया, बस हमें यही इसमें ऐड करना है। अदरक लहसुन हमने इसमें ऐड कर दिया है, लौंग इलायची सब इसी में ऐड कर देंगे। और अभी हम कुकर की ढक्कन लगा देंगे और इसमें हमें दो सीटी ले लेनी है। थोड़ा सा इसमें पानी भी ऐड कर देंगे, हाफ कप हम इसमें पानी ऐड करेंगे। ये देखिए अभी हम इसे ढक्कन लगा देंगे और दो सीटी ले लेते हैं। ये देखिए गाइस, मेरे किचन में सनलाइट आती हुई कितनी प्यारी लग रही है, है ना। तो चलिए कुकर को खोल लेते हैं। ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से पक चुकी हैं, एक बार चेक कर लेते हैं। ये देखिए बहुत अच्छे से ये सारी चीज़ें पक गई हैं। तो अभी हम इसे दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। ये देखिए एक कढ़ाई में मैंने इसे ट्रांसफ़र कर लिया है और अभी गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखनी है और इसे सारा मसाला हमें अच्छे से भून लेना है। ये देखिए सारी चीज़ों को हम इस तरह से मैश करते हुए स्पून की हेल्प से, ये देखिए सारा मसाला रेडी कर लेंगे। और अभी हम इसमें चिकन ऐड करेंगे। हाफ़ के जी चिकन लिया है मैंने, अच्छे से वॉश कर कर रखा है, वो इसमें ऐड करेंगे। अभी जो हमने स्पाइसेस निकाल कर रखे थे, ये देखिए साइड में, वो भी इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए सारी चीज़ें हमने अच्छे से मिक्स कर ली हैं चिकन के साथ। तो अभी हमें इसमें तीन टेबल स्पून दही ऐड कर देना है। दही हमने फेंट कर लिया है, ये देखिए वो भी इसमें ऐड कर देंगे। बहुत ही टेस्टी सा चिकन हमारा बिल्कुल बनकर रेडी होगा, ग्रेवी के साथ बिल्कुल बहुत ही अच्छा और टेस्टी लगता है ये खाने में। आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा।
अगर आप लोगों को हमारी आज की रेसिपी अच्छी लग रही हो तो लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा ये चिकन की ग्रेवी वाली रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। अभी तीन से चार मैंने हरी मिर्च ली हैं, इन्हें इस तरह से कटिंग कर कर इसमें ऐड कर दिया है। ये देखिए, सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और ढककर इसे पाँच मिनट के लिए हम पका लेंगे। पाँच मिनट के बाद हम इसे खोल कर देखेंगे। तो ये देखिए कितने बढ़िया से हमारा चिकन बिल्कुल बनकर रेडी है। चिकन भी अच्छे से पक गया है, मसाले के साथ बिल्कुल सेट हो चुका है। ये देखिए इसकी ग्रेवी भी बहुत अच्छे से बनकर रेडी हुई है। तो चलिए अब हम इसमें हरा धनिया ऐड कर देते हैं। बारीक कटिंग कर कर हमने इसमें हरा धनिया ऐड कर दिया है। अब ये बिल्कुल रेडी है। तो आप लोग भी इसे राइस, रोटी या फिर चपाती, नान किसी के भी साथ इसे सर्व कर सकते हैं। अभी हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर देंगे और भी ज़्यादा इसे खुशबूदार और टेस्टी बनाएंगे। चलिए अभी चिकन बिल्कुल बनकर रेडी है। आपको ग्रेवी एक बार दिखा देती हूँ। ये देखिए कितने बढ़िया से हमारा ये चिकन बिल्कुल बनकर रेडी है। अभी हम इसे आपको सर्व कर कर दिखाते हैं। ये देखिए मैंने इसे इस तरह से सर्व कर लिया है। अब आप लोग भी इस रेसिपी को जल्दी से बनाकर ट्राई करें, अपनी फैमिली के साथ बनाकर एंजॉय करें। और यहाँ तक हमारी वीडियो देखने के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।